Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today our topic is place value of numbers. Definition of place value. The position or place of a digit in a number written in standard form determines the actual value the digit represents. Numbers में किसी डिजिट की पोजीशन या प्लेस को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। डिजिट को रिप्रेजेंट करने के लिए एक्चुअल वैल्यू का तयन किया जाता है। डिजिट दिए गए हैं, इनको हम अरेंज करते हैं। आइए प्लेस वैल्यू चार्ट को देखते हैं। हमारे पास 346 डिजिट दिया गया है, इसको हम प्लेस वैल्यू चार्ट में किस तरीके से लिखेंगे नंबर देखते हैं। थ्री को हंड्रेड वाले कॉलम में लिखेंगे, फोर को टेंस वाले कॉलम में और सिक्स को वंस वाले कॉलम में लिखेंगे। अब इसकी प्लेस वैल्यू चेक करते हैं। थ्री की प्लेस वैल्यू थ्री हंड्रेड है, फोर की प्लेस वैल्यू फोर टेंस है एंड सिक्स की प्लेस वैल्यू सिक्स वंस है। Some more examples place value chart में देखते हैं। हंड्रेड्स, टेंस एंड वंस दिए गए हैं। फाइव हंड्रेड एंड एटी वन, तो इसको हम किस तरीके से प्लेस वैल्यू चार्ट में पढ़ेंगे। फाइव को हंड्रेड वाले कॉलम में लिखेंगे, एट को टेंस वाले और वन को वंस वाले कॉलम में लिखेंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट फाइव को हंड्रेड वाले में, थ्री को टेंस वाले में और नाइन को वंस वाले कॉलम में लिखेंगे। Some more examples. What is the place value of underline digit? Five seventy two की प्लेस वैल्यू है फाइव हंड्रेड, फोर एटी थ्री की प्लेस वैल्यू है एट टेंस यानी कि एट ज़ीरो एटी, एट नाइन्टी वन की प्लेस वैल्यू है वंस यानी कि one. Some more examples. Do you know, क्या आप जानते हैं थाउजेंड में कितनी सिफरें होती हैं? वन और ट्रिपल ज़ीरो वन थाउजेंड कहलाएगा। हंड्रेड में टू ज़ीरो होते हैं, वन डबल ज़ीरो हंड्रेड। टेंस में वन ज़ीरो होता है, वन ज़ीरो टेन एंड वंस में कोई ज़ीरो नहीं होता, इसलिए वन अकेला लिखा जाता है। Hope you understood this concept. Take care of yourself. Thanks for watching. Allah Hafiz. To watch more videos related to curriculum, scan our QR code.